Hello everyone, I am Ramesh Nishad and I welcome you all on behalf of Abhipsa and Abhipsa team. जैसा कि आप जानते हैं कि हम एक मिशन चला रहे हैं जिसका नाम है मिशन 2023, जिसमें ढेर सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड किए जा रहे हैं ताकि आपके ज़्यादा से ज़्यादा नंबर आए। तो लास्ट वीडियो लेक्चर में हमने देखा था कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स जो कि था यूनिट 4 का यूनिट एडोलसेंस से। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं यूनिट 5 के क्वेश्चन आंसर्स Adventure से। तो ये जो क्वेश्चंस है ये क्वेश्चंस है प्रीवियस ईयर के। तो स्टार्ट करते हैं। हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है why did the Robinson family have to leave the ship, यानी रॉबिन्सन फैमिली को शिप को क्यों छोड़ना पड़ा। तो इसका रीज़न ये है कि इनका जो जहाज़ है वो भयानक तूफान में फंसा हुआ था और उसके बाद इनका जो जहाज़ है वो ज़मीन से टकरा जाता है। ऐसी कंडीशन में इनका जो जहाज़ है वो वहाँ से हिल भी नहीं सकता था। तब ऐसी कंडीशन में इन्हें अपना जो जहाज़ है उसे उन्हें छोड़ करके जाना पड़ा। तो इसका जो आंसर होगा इस तरह से होगा, their ship had been caught in a terrible storm and struck on land, so Robinson family had to leave the ship. Now let's see the next question. Our next question is write two difficulties the Robinson family faced on their way to reach the land. या इसी क्वेश्चन को ऐसा भी पूछा जा सकता है और ऐसा पूछा भी गया है आपके प्रीवियस ईयर में। What difficulties did the Robinson family face on their way to reach the land? Robinson family को लैंड पे पहुंचने से पहले या लैंड में पहुंचने के समय कौन-कौन सी डिफ़िकल्टी का सामना करना पड़ा। तो इसका जो आंसर है वो इस तरह से है कि जब वो, अ, यहाँ से यानी शिप को जब वो छोड़ करके लैंड पे जा रहे थे तो उन्हें कई डिफ़िकल्टी का सामना क-, करना पड़ा। जैसा कि ये सबसे पहले जब इनका जो जहाज़ जब फंसा हुआ था तब ये आवाज़ लगाए, तो लास्ट जो सेलर थे, लास्ट जो, जो बोट वाले थे, अन्य जो यात्रीगण थे, उनके जहाज़ को उन्होंने आवाज़ लगाई, उनको आवाज़ लगाई, लेकिन वो सुने भी नहीं और मुड़ करके भी नहीं देखे। इस तरह से वो चले गए। एक रास्ता इनका समाप्त हो गया, बंद हो गया। अब दूसरा रास्ता ये था कि ये राफ्ट के सहारे यहाँ से इस जहाज़ को छोड़ करके वो जा सकते थे, राफ्ट बना करके वो जा सकते थे। लेकिन राफ्ट जो है वो हर किसी के लिए ठीक नहीं था, क्योंकि जो छोटे-छोटे बच्चे थे वो राफ्ट के सहारे नहीं जा सकते थे। राफ्ट इट मीन्स छोटा सा नाव होता है जिसके सहारे वो जाते, लेकिन वो नहीं जा सकते थे। बड़े लोग तो चले जाते, ठीक है, अ, लकड़ियों के गट्ठे से जो बना होता है, बल्लियों से बना होता है, उसे कहते हैं राफ्ट। तो राफ्ट के सहारे जो बड़े हैं वो तो चले जाते, लेकिन जो छोटे हैं वो नहीं जा सकते थे। तो इस तरह से उनको कई सारी डिफ़िकल्टी का सामना करना पड़ा था। तो इसका जो आंसर होगा वो इस तरह से होगा, two difficulties Robinson family are, first है the last boat pushed off loaded with sailors. First जो, अ, जो लास्ट जो सेलर्स थे यानी लास्ट बोट वाले वो तो चले गए। And they could not build a raft because it was not safe, और वो राफ्ट नहीं बना सके क्योंकि ये सेफ नहीं था। Now let's see the next question.
How did Mister Robinson manage to get fresh coconuts? यहाँ पे पूछा जा रहा है कि मिस्टर रॉबिन्सन है वो कैसे और किस तरह से फ्रेश कोकोनट्स प्राप्त किए। तो वो अपना दिमाग लगाए और दिमाग लगा करके वो उस, उन्होंने क्या किया, देखिए जो कोकोनट का पेड़ था वो काफ़ी हाई था, काफ़ी हाइट। अब उतनी हाइट में कौन चढ़ सकता है, नहीं चढ़ सकते इतनी आसानी से, बहुत मीन्स खतरा है। तो ऐसी कंडीशन में इन्होंने देखा कि कोकोनट्स के पेड़ में कौन बैठे हुए थे, बंदर बैठे हुए थे। तब इन्होंने क्या किया, इन्होंने पत्थर लिया और पत्थर लेकर के ऐसे ही बंदर की तरफ ये फेंकने लगे। अब जब जैसे ही इन्होंने फेंकना स्टार्ट किया तो बंदर को क्या लगा, बंदर ने सोचा कि बंदर ने सोचा कि ये हमें मार रहे हैं। तो इन्होंने बंदर ने क्या किया, बंदर ने उनकी ही कॉपी की। बंदर ने जैसे ही कोकोनट्स उठाए और उठा करके वो फेंके, यानी इनकी तरफ, मिस्टर रॉबिन्सन की तरफ, और इस तरह से इनको इनको जो है कोकोनट प्राप्त होने लगे। तो जितनी पत्थर वो बंदर की तरफ मारते थे उतने ही कोकोनट्स बंदर के द्वारा इनको मिलते थे। सो इस तरह से इन्होंने अपने दिमाग से, अपने दिमाग का यूज़ किया और इस तरह से उन्होंने फ्रेश कोकोनट्स प्राप्त किए। तो इसका जो आंसर होगा इस तरह से होगा, Robinson threw stones on monkeys who were on the coconut tree. The monkeys copied it and they picked up the coconuts and threw it to them. Thus, Mr. Robinson got the fresh coconuts. इस तरह से। Now let's see the next question. What creatures does Sumba imagine in the poem? Poem में सुम्बा कौन-कौन से जीवों को वो जो है, कौन-कौन से प्राणी को वो इमेजिन करती है। तो ढेर सारे प्राणी को इमेजिन करती है, जैसे अनजान व्यक्तियों को इमेजिन करती है, इसके अलावा ड्रैगन को इमेजिन करती है, हंग्री वॉल्स को इमेजिन करती है, इसके अलावा हंग्री बियर्स को इमेजिन करती है, और किसको इमेजिन करती है, और भूतों जैसे प्राणी को भी इमेजिन करती है, भूत प्रेत को इमेजिन करती है। इसके अलावा वो किसको इमेजिन करती है, ये जो है स्पाइडर्स है, स्पाइडर को भी वो इमेजिन करती है। तो इतने सारी चीज़ों को वो इमेजिन करती है। तो आंसर हो जाएगा the creatures that Sumba imagine in the poem are strange person, dragons, hungry wolves, bears, goblin fox and spiders, etcetera. Now let's see the next question. Our next question is, what are the dreadful things that Sumba talks about? यहाँ पे पूछा जा रहा है कि ड्रेडफुल थिंग्स क्या है जिसके बारे में सुम्बा जो है वो बात करती है। तो वही है जो भयानक चीज़ें हैं जिन्हें हमने अभी जस्ट देखा हुआ है, वही सारी चीज़ें हैं जिनको वो इमेजिन करती है। जैसे गुफा है, खतरनाक गुफा वगैरह है। इसके अलावा जितनी भी जीव हमने अभी देखा है, स्पाइडर्स है, गॉब्लिन फॉक्स है, ठीक है, भेड़िया है, जैसे बियर्स है, वॉल्स है, अनजान प्राणी है, इन सारी चीज़ों को वो इमेजिन करती है। तो इसका जो आंसर होगा इस तरह से होगा, in the poem Sumba talks about some dreadful things that are deep and eerie caves, sleeping dragons, hungry wolves, bears, lurking spiders and goblin fox etcetera. यानी आंसर जो है वो सेम है जैसा कि हमने जस्ट देखा हुआ है। Now let's see the next question.
What would Sumba do if he came across walls, gates and fences? तो यहाँ पे जो है पूछा जा रहा है कि जो सुम्बा है वो क्या करती यदि ये जो जीव है, प्राणी है, वो वॉल्स, गेट्स एंड फेंसेस से होकर के उनके पास आ जाती, तब वो क्या करती, तब वो क्या करती? तो वो जो है अपनी जो डर है उस पर काबू पाने के लिए, ओवरकम करने के लिए वो क्या करती, वो कोशिश करती, एफर्ट लगाती। तो इस तरह से उसका जो आंसर हो जाएगा वो इस तरह से होगा कि वो क्या करती, Sumba could hurdle with a bound and he could see all these things when he came across walls, gates and fences. तो हर्डल का मीन्स यहाँ पे हो जाएगा ओवरकम करना, जीतना, उस पर भी विजय हासिल करने की कोशिश करती, अपने भय पे, अपने डर पे काबू पाने के लिए वो कोशिश करती। तो इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा। Now let's see let's see the next question. Who was Ibn Battuta? Ibn Battuta कौन थे? तो इब्न बटूटा जो है वो एक पिलग्रिम थे, यानी वो एक यात्री थे और वो अहमद, अहमद नाम का कोई लड़का है उसका वो चाचा भी थे। तो इस तरह से उसका जो आंसर हो जाएगा वो होगा Ibn Battuta was a pilgrim and was uncle of Ahmad, Ahmad का चाचा और एक पिलग्रिम यानी यात्री था। Now let's see the next question. What was the first journey of Ibn Battuta, at what age and from where did he start? तो इब्न बतूता की जो फर्स्ट यात्रा है, पहली यात्रा है, वो कहाँ से स्टार्ट हुई, कहाँ के लिए स्टार्ट हुई, कहाँ से स्टार्ट हुई और उसकी एज क्या थी? तो उनकी जो यात्रा थी, इब्न बतूता की यात्रा थी, वो कहाँ के लिए थी? वो थी होली सिटी ऑफ मक्का, मक्का की होली सिटी, मक्का नाम की एक होली सिटी है, वहाँ के लिए इसकी यात्रा थी। और ये 21 ईयर यानी 21 वर्ष की आयु में ये यात्रा किए हुए थे। और उसके बाद क्या है, at what age and from where did he he start, और इन्होंने कहाँ से स्टार्ट की थी? तो यहाँ ने तंजीर नाम के स्थान से इन्होंने यात्रा की शुरुआत की थी। तो इसका जो आंसर होगा इस तरह से होगा, his first journey was a pilgrimage to the holy city of Mecca at the age of 21 he started from Tangier. तो इन्हें आपको याद रखनी है कि इन्होंने यात्रा कहाँ के लिए की थी, holy city of Mecca, and किस एज में, 21 ईयर के एज में, और कहाँ से शुरुआत की थी यात्रा की, तो कहाँ से शुरुआत की थी, तंजीर नाम के स्थान से। Now let's see the next question. What does one learn by travelling around the world according to Ibn Battuta? Ibn Battuta के अनुसार हम जो है संसार के यदि भ्रमण करते हैं, संसार की यदि हम यात्रा करते हैं तो क्या-क्या चीज़ें सीख सकते हैं।
तो हम कई सारी चीज़ें सीख सकते हैं, ढेर सारे शहर है, सिटीज़ है, टाउन्स है, कस्बा है, उन्हें हम देख सकते हैं, नए नए लोगों से मिल सकते हैं, एक्सपीरियंस ले सकते हैं यात्रा के, यात्रा से। इसके अलावा ऐसी भी कई सारी चीज़ें हैं जिसमें हम, हमें समस्याएं भी आती है, जैसे हम कभी बीमार हो गए तब समस्या आ सकती है। इसके अलावा कभी-कभी पैसे चोरी होने की भी समस्या रहती है। तो यात्रा करने के फ़ायदे तो है बहुत सारे, लेकिन कुछ-कुछ नुकसान भी है, है ना, तो कुछ-कुछ डर भी है। तो इन्हीं चीज़ों को इन्होंने बताया हुआ है। तो according to Ibn Battuta, one can see wonderful towns and cities, meet interesting people and do exciting things. तो ये है अच्छे points. But in his or her bad time, he or she can get ill, meet big hungry animals and lose his her money. और इसके अलावा वो कई कई जानवरों से भी उनकी मुलाकात हो सकती है, तो खतरे भी है। एक तरफ अच्छाइयाँ है तो दूसरी तरफ कुछ न कुछ कमियाँ भी है। तो ये है यात्रा के फायदे या नुकसान। Now let's see the next question. What did Ibn Battuta do, do when he fell ill in Constantine? जब वो कॉन्स्टेंटाइन नाम के एक शहर, एक, अ, जगह में जब वो बीमार हो जाते हैं, तब, तब उनके जो, उनके साथ क्या होता है? What did Ibn Battuta do when he fell ill in Constantine? जब वो बीमार हो जाते हैं, जब वो कमज़ोर हो जाते हैं, तब वो क्या करते हैं? तो वो तो बीमार हो जाते हैं, वो कुछ नहीं करते हैं। उनके जो फ्रेंड्स हैं वो क्या करते हैं, वो एक ओल्ड, एक बूढ़े गधे में बिठा देते हैं और पीछे से उस गधे को क्या करते हैं, मारते हैं, पीटते हैं, ताकि वो जल्दी से जल्दी चले। तो यही है, उनके जो फ्रेंड्स हैं वो उनकी हेल्प करते हैं। तो आंसर हो जाएगा, when Ibn Battuta fell in, uh, in Constantine, his friends put him on his old donkey and, uh, hit the animal from behind to make it go quickly down the road. तो इस तरह से ये सारी चीज़ें होती हैं। Now let's see the next question. To whom is Ibn Battuta narrating his journeys? तो इब्न बतूता जो है अपनी जर्नी को वो किसको बताता है, क्योंकि वो एडवेंचरस जर्नी थी, तो वो अपनी जर्नी को किसको बताता है, वो अपने ही भतीजे अहमद को वो बताते हैं। तो इसका जो आंसर होगा वो इस तरह से हो जाएगा, Ibn Battuta narrating his journey to Ahmad. तो इस तरह से वो अपनी स्टोरी को बताता है। तो आज हमने बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स बहुत ही अच्छे तरीके से कंप्लीट कर लिए हैं। I hope कि आपको ये वीडियो लेक्चर काफ़ी अच्छे से पसंद आया होगा, समझ में आई होगी ये चीज़ें, और आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर प्रोवाइड करवाने के लिए हमारी पूरी टीम लगातार आपके लिए ढेर सारे वीडियोस अलग-अलग सब्जेक्ट के लगातार देते जा रहे हैं, ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लेकर के आओ। और आशा करता हूँ कि आप अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे और बहुत ही शानदार तरीके से पढ़ाई कर रहे होंगे, ताकि आपके ज़्यादा से ज़्यादा नंबर आए। तो इसलिए आप हमारे साथ बने रहिए ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस, इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको प्रोवाइड करते रहें, ताकि आपके ज़्यादा से ज़्यादा नंबर आए। मैं मिलूंगा एक इंटरेस्टिंग लेसन के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।